स्वागत है आपका आज तक के फेसबुक और ट्विटर लाइव में। मैं हूँ प्रथम द्विवेदी। उत्तर प्रदेश के उन्नाव जिले से एक बहुत ही दहला देने वाली घटना सामने आई है। वहाँ पर लगभग 33 लोग HIV पॉजिटिव पाए गए हैं पिछले ही दिनों में, और अगर 10 महीनों के आंकड़ों की बात करें तो 46 लोग वहाँ HIV पॉजिटिव पाए गए हैं। और ये बड़ा ही चौंकाने वाला मामला है क्योंकि अचानक से ऐसे HIV केसेस में कैसे बढ़त आई और क्या एग्जैक्टली हुआ जिसकी वजह से इतना बड़ा हंगामा मचा पड़ा हुआ है। इसके ऊपर बात करने के लिए मेरे साथ जुड़ रही हैं प्रियंका शर्मा, जो मेल टुडे की सीनियर करस्पॉन्डेंट है। वो बताएंगी कि एग्जैक्टली इस मामले में हुआ क्या है, किस वजह से इतने सारे HIV के केसेस उन्नाव के बांगरमऊ में पाए गए हैं।
हाँ प्रथम देखिए, पहला नंबर ये जो इतने सारे HIV केसेस आए हैं, ये एक ऐसे इस तरह से स्क्रीन गवर्नमेंट ने ऐसे स्क्रीनिंग करी कि Health कैंप लगाया और उसमें ये पता चला कि कुछ तीस से ज़्यादा लोग HIV पाए गए। इसमें उन्होंने ये देखा कि एक पर्टिकुलर टाइम फ्रेम में उन्होंने जनवरी के महीने में कुछ तैंतीस केसेस पाए, तो उसमें ये Doctor एजेंसीज को पता चला कि झोला छाप Doctor जो होते हैं इसमें उन्हों उनका सबसे बड़ा खेल सामने आया है। ये द छोटे छोटे गलियों में नुक्कड़ों पे जाकर अपना एक छोटा सा सेटअप लगा लेते हैं और जिसमें जा जा के लोगों को ये दिखाते हैं कि हम आपको बहुत कम रेट पे, बहुत सस्ते दाम में स्वास्थ्य सेवाएं देंगे। तो उस झोला छाप Doctor ने क्या किया, जिसको हम अंग्रेजी में क्वैक भी बोलते हैं, क्या किया कि एक ही सिरिंज काफ़ी सारे दस पंद्रह पेशेंट के लिए यूज़ किया और उसको पानी से साफ करता था, जो कि अगर एक सिरिंज अगर हम किसी को लगाते हैं तो उसको डिस्पोज कर दिया जाता है, उसको दोबारा नहीं यूज़ किया जाता, क्योंकि इन्फेक्शन और ये संक्रमण होने का खतरा रहता है।
अच्छा, मेडिकल फर्टिलिटी में इसको क्रिमिनल ऑफेंस भी बोलते हैं, एक से एक ही सिरिंज को दो लोगों पर यूज़ करना।
हाँ बिल्कुल, मेडिकल टर्म्स में अगर एक सिरिंज एक Doctor या को, कोई भी यूज़ कर रहा है, कोई नर्स या कंपाउंडर, तो इसको बहुत बड़ा क्रिमिनल ऑफेंस बोलते हैं, क्योंकि उसको डिस्पोज कर दिया जाता है और नई सिरिंज का इस्तेमाल होता है। और दूसरी बड़ी बात यह है कि ये तो चलो उत्तर प्रदेश का हाल है, बात करें दिल्ली जैसे बड़े शहरों की, यहाँ पे भी बड़े बड़े ऐसे चौंका देने वाली घटनाएं सामने आती हैं, जिसमें से ये झोला छाप Doctor गली मोहल्ले में छोटे छोटे अपने ये सेटअप बना के अपना एक बाहर बोर्ड लगा देते हैं कि हम इस इस यहाँ से पढ़े हैं, एमबीबीएस वगैरह जो भी किया है, और लोगों को ये एक तरह से मैनिपुलेट करते हैं। क्योंकि अब देखिए भारत की बात की जाए, जहाँ पे स्वास्थ्य सेवाएं उतनी ज़्यादा सक्षम नहीं है कि भारत की आबादी को पूरी तरह से लेकर चल पाए, तो लोग क्या करते हैं, जहाँ पे सस्ते दाम में दवाइयाँ मिल रही हैं या मुफ्त इलाज हो रहा है तो वहीं चले जाते हैं। और अगर देश की हम बात करें सरकारी अस्पतालों की, तो वो भी उस तरह से अभी मुझे लगता है और एक्सपर्ट्स का भी ऐसा ही कहना है कि वो इस तरह से अभी काबिल नहीं है कि जो भारत की जनता को सेवाएँ, स्वास्थ्य सेवाएँ पहुँचा सकें। बात और कानपुर जैसे, यूपी, बिहार जैसे क्षेत्रों में यहाँ तो और भी बुरा हाल है। लोग वहाँ से दिल्ली इलाज कराने आते हैं और दिल्ली का ऐसा हाल हो गया है कि ना तो वो अपने लोगों को सही ढंग से स्वास्थ्य सेवाएँ दे पा रहा है और और हालत ऐसी है कि जैसे नाव डूबती हुई नजर आ रही है।
आ, आपको मैं बता दूँ कि जो झोला छाप डॉक्टर की जिसकी प्रियंका ने बात की, उसकी तलाश लगातार जारी है। वो अभी भी पकड़ा नहीं गया है। वो हेल्थ कैंप्स ऑर्गेनाइज करता था सस्ते दामों में लोगों को स्वास्थ्य सेवाएँ देने के नाम पर। एक ही सिरिंज सब पर लगा देता था, जिसकी वजह से, जिसको माना जा रहा है कि इसकी वजह से ये HIV का संक्रमण कई कई सारे लोगों में फैला है। और जो बांगरमऊ के काउंसलर हैं, उन्होंने ये कहा है कि लगभग उस इलाके में 500 लोग ऐसे हैं जो HIV पॉजिटिव हो सकते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा मामला है। और जहाँ तक सरकार की बात है तो यूपी के हेल्थ मिनिस्टर ने कहा है कि इस मामले में जांच जारी है और वो जो झोला छाप डॉक्टर है उसकी तलाशा तलाश लगातार जारी है। मैं प्रियंका से आगे पूछना चाहूँगा कि प्रियंका, ये जैसे आपने कहा कि ना केवल उत्तर प्रदेश में, दिल्ली जैसे ही बड़े शहर में, देश की राजधानी में ऐसे मामले देखने में आते हैं, तो क्या सरकार और जो हेल्थ डिपार्टमेंट्स हैं, खासकर मेडिकल काउंसिल, क्या इन्होंने कोई कदम नहीं उठाए अभी तक ऐसे डॉक्टरों से निपटने के लिए जो ऐसे मशरूम हो रहे हैं, ना केवल बड़े शहरों में बल्कि छोटे जगहों में, तो इनको और भी पैर पसारने की के मौके मिल जाते हैं?
बिल्कुल, दिल्ली में लगभग अगर दिल्ली मेडिकल काउंसिल की बात की जाए जो इन झोला छाप डॉक्टर पे अपनी पकड़ रखता है और इनके नकेल कस के रखता है, उन्होंने आ, मुझे यह बताया है कि एटली कम से कम 20 से 25 केसेस हर महीने आते हैं और ना कि पूरे साल में 100 से ज़्यादा केसेस हो जाते हैं। तो ये क्या करते हैं, फिर ये मेडिकल काउंसिल इनको एक नोटिस भेजती है और इनको अपीयर होने के लिए, सामने आने के लिए कहती है और इनसे पूछा जाता है, इनके साथ पूरा इन्वेस्टिगेशन होता है कि आप कहाँ से पढ़े हो, इनके पूरा बैकग्राउंड चेक होता है और अगर ये उस इन्वेस्टिगेशन में फेल हो जाते हैं तो इनका सब कुछ रद्द कर दिया जाता है। बट उसके बावजूद भी फिर ये क्या करते हैं, ये उनकी मेडिकल काउंसिल सरकार की आंखों में फिर से धूल झोंकते हैं। कुछ छः महीने बाद फिर ये अपना काम बंद कर देते हैं, फिर छः महीने बाद शुरू हो जाते हैं किसी और जगह जाके अपना ये सेटअप फिर से लगाते हैं और लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं। बट अब सबसे अच्छी बात ये उभर के आई है कि लोगों में बहुत जागरूकता आ गई है और इसी जागरूकता के कारण और ज़्यादा केसेस आ रहे हैं। पहले ऐसा नहीं था कि ऐसे झोला छाप डॉक्टर नहीं थे, ये नहीं होता था, पहले भी थे, बट पहले क्या था कि ये रिपोर्ट नहीं होते थे, सामने नहीं आते थे। अब लोग जागरूक हो गए हैं और ये बता रहे हैं कि हमारे साथ गलत हो रहा है, तो अब बहुत ज़्यादा रिपोर्टिंग हो रही है। और दूसरा सवाल, दूसरा नंबर ये इसमें कि और लाइसेंस तो इनका साथ में रद्द कर देते हैं, और भी, और सरकार ये भी कहना चाहती है कि एक डेटा बनाया जाए, एक कि कितने झोला छाप Doctor हैं, कोई ऐसा सर्वे किया जाए जिससे इन पे नज़र रखी जाए कि कितने एक शहर में कितने हैं, ताकि नोडल एजेंसी जो इसकी है इन पे नकेल इनके कस के रखे।
आ, आपने झोला छाप डॉक्टर्स की बात की, उन पर नकेल कसने की बात की। बात अगर लोगों की करें तो कई बार लोग भी सस्ते इलाज के चक्कर में ऐसे डॉक्टर्स की चपेट में आ जाते हैं। तो क्या आपको लगता है लोगों को भी एक एक सावधानी बरतने की ज़रूरत है कि वो सस्ते इलाज के चक्कर में अपने आप को ऐसी बीमारियों से संक्रमित ना हो हो जाएँ ताकि उनकी ज़िंदगी को भी खतरा हो आगे?
हाँ, ये बात तो बिल्कुल सही है, लोग सस्ते इलाज के चक्कर में चले जाते हैं झोला छाप Doctor के पास, बट लोग क्यों जा रहे हैं? क्योंकि जो सरकारी अस्पताल है वो लोगों को केटर, वो लोगों को स्वास्थ्य सुविधाएं प्रोवाइड, सुविधाएं दे नहीं पा रही है। इलाज, हिंदुस्तान में इलाज इतना महंगा है, दवाइयाँ इतनी महंगी हैं कि एक गरीब इंसान उसको तो खरीद ही नहीं सकता। तो इसीलिए कहीं ये एक मजबूरी है लोगों की कि झोला छाप Doctor के पास जा रहे हैं अपनी जान को खतरे में रख के। अ, सरकार से एक्सपर्ट्स का यही कहना है कि जो स्वास्थ्य सेवाएं हैं गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में उसको बहुत तेज़ी से सही सक्षम बनाया जाए और और तेज़ी से उसको इंक्रीज़ किया जाए, ताकि जो ये, ये जो एक चेन बनी है ये क्वैक्स की और झोला छाप Doctor की, वो ख़त्म हो जाए।
तो आ, आपने कहा जैसे कि सरकार को और ज़्यादा Health सुविधाएं प्रोवाइड कराने की ज़रूरत है, और अभी पिछले दिनों बजट में वित्त मंत्री ने ये भी कहा कि सरकार एक योजना लेकर आ रही है Health इंश्योरेंस की, जैसे ओबामा केयर है वैसे मोदी केयर टाइप की एक योजना आएगी। तो क्या आपको लगता है ऐसी समस्याओं से जो कि आम आदमी से जुड़ी है, जिसको Health की पूरी तरह से सुविधा नहीं मिली है, ऐसी कोई पॉलिसी आने से आम आदमी को कुछ राहत मिलेगी?
बिल्कुल, ये मोदी गवर्नमेंट का बहुत ही बड़ा और अच्छा स्वास्थ्य योजना है जिससे लोगों को एक प्रोटेक्शन, एक Health प्रोटेक्शन मिल रही है, पाँच लाख तक का इंश्योरेंस दिया है। बट कहीं ना कहीं ये उनको ये भी देखना था कि अगर वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में, सरकारी अस्पतालों में डॉक्टरों की रिक्रूटमेंट और नर्सेज का रिक्रूटमेंट, पैरामेडिकल स्टाफ की रिक्रूटमेंट की भी योजनाएं ऐसी लेके आते ताकि ज़्यादा से ज़्यादा Doctor भर्ती होते, तो ये और भी अच्छा रहता। सरकारी अस्पतालों में मेडिसिन्स और इक्विपमेंट्स जो कि latest इक्विपमेंट्स होते हैं उसकी बहुत कमी है। बात की जाए बड़े-बड़े हॉस्पिटल्स की, जैसे एम्स है, एम्स भोपाल, रायपुर वगैरह, उत्तर ये ऋषिकेश, यहाँ पे अभी भी उतनी स्वास्थ्य सेवाएं सक्षम नहीं है। सारा जो नॉर्थ इंडिया का जितना भी पॉपुलेशन है वो एम्स ही आता है ट्रीटमेंट के लिए। तो अगर सरकार जो ये रीजनल एम्स सेंटर्स हैं इसको भी बड़े लेवल पे लेके जल्द से जल्द आएगी तो ये और भी अच्छा रहेगा। और जो ये स्वास्थ्य स्कीम जो गवर्नमेंट लेके आई है, नेशनल Health प्रोटेक्शन स्कीम, ये बहुत ही अच्छा है। जैसे ओबामा ने अमेरिका में किया था, ये इंडिया के लिए बहुत ही अच्छा है। कम से कम गरीबों को एक ये एश्योरेंस रहेगा कि अगर हम बीमार पड़ेंगे तो हमारा इलाज मुफ्त हो सकता है, चाहे वो सरकारी अस्पताल हो या चाहे वो प्राइवेट हॉस्पिटल हो।
जैसा कि प्रियंका ने कहा कि देश में सरकारी अस्पतालों की जो सुविधाएँ हैं, जो सुविधाएँ वहाँ मिलती है, उनको बेहतर करने की ज़रूरत है। ज़्यादा डॉक्टरों की ज़रूरत है, ज़्यादा नर्सों की ज़रूरत है, क्योंकि हमेशा अधिकतर ऐसा ही होता है कि डॉक्टर शहरों में ही सीमित रहना चाहते हैं, वो गाँव में जाकर लोगों का इलाज नहीं करना चाहते, जिसकी वजह से गाँव और जो छोटे इलाके हैं वहाँ के लोग बेहतर इलाज से वंचित रह जाते हैं। जहाँ तक बात इस उन्नाव के मामले की है, बांगरमऊ की, उसमें अभी भी जाँच जारी है और सरकार लगातार जो सरकार और एजेंसियाँ उस डॉक्टर को ढूँढने की कोशिश कर रही हैं जिसकी वजह से ये सारा वाकया हुआ है। तो आगे देखना हो, देखना है कि क्या होता है इस मामले में और क्या आगे भी कुछ नए केस आएँगे। प्रियंका शायद कुछ कहना चाहती
हाँ, मैं एक बात ये भी कहना चाहती हूँ, जो क्वैक का, जो ये झोला छाप डॉक्टर का मामला सामने आया है, ये एक और चीज़ हमारे जहन में लेके आता है कि इन डॉक्टरों को सांत्वना कहाँ से मिलती है, ये क्यों हर छः महीने बाद अपना जगह बदलते हैं, अपना सेटअप चेंज करते हैं, अपना नाम बदलते हैं और अलग गली मोहल्ले या दूसरे शहर जाकर फिर से प्रैक्टिस करने लगते हैं। इनको दवाइयाँ कौन प्रोवाइड कर रहा है? सबसे बड़ी बात, अगर ये दवाई लेके आ रहे हैं और पेशेंट्स को दे रहे हैं तो इसके लिए इनको, उनको कौन प्रोवाइड कर रहा है? इसके बिल्स ये कहाँ से, जो दवाई दे रहा है उसका एक बिल भी जनरेट होता होगा, ये कहाँ से? तो मुझे कहीं ना कहीं एक्सपर्ट्स को भी ये कहीं ना कहीं लगता है कि यहाँ हिंदुस्तान में ये झोला छाप डॉक्टरों का जो चरण चल गया है ये एक रैकेट है और जिसको सरकार को देखना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि ये जनता के स्वास्थ्य की बात है और अगर जनता स्वस्थ नहीं रहेगी तो हिंदुस्तान कैसे स्वस्थ रहेगा।
तो प्रियंका ने एक बहुत बड़ा सवाल उठाया है कि सरकार को अब ऐसे झोला छाप डॉक्टरों पर नकेल कसने की बहुत ज़रूरत है। इनका जो बड़ा रैकेट पूरे देश भर में चल रहा है उस पर कहीं ना कहीं लगाम लगाने की ज़रूरत है। इस फेसबुक और ट्विटर लाइव में इतना ही। देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए देखते रहिए आज तक।